नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 60 इयर्स है और इस पाम को देखें तो ये कंप्लीट स्क्वायरिश पाम है। इस तरह का पाम किसी व्यक्ति के हाथ में होता है तो व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। और साथ में थोड़ा सा रेक्टेंगल भी है तो बोलकर बैठकर भी व्यक्ति अपने जीवन का निर्वाह करता है। एक यहाँ पर एक धनुषाकार साइन बन रही है तो ऐसे लोग समझदार होते हैं और जीवन में जो अपॉर्चुनिटी आती है उसे ग्रैब करके आगे बढ़ते हैं। अंगूठा काफ़ी अच्छा है तो मध्यम से अच्छी पर्सनालिटी होगी, प्लस फर्स्ट फैलेंज नुकीला है तो कार्य के प्रति जिद होती है। सेकंड फैलेंज योग्य है, यानी जहाँ जरूरत है लॉजिक की बात करने की वहाँ बात की, जहाँ चुप रहने की आवश्यकता है वहाँ व्यक्ति चुप रहता है। और मांसल है तो अपने हितों की रक्षा करने वाला भी व्यक्ति होता है। उंगलियों के पोर व्यक्ति को राजनीतिक इंटरेस्ट की ओर इशारा जाता है। मैं कई वीडियो में आप लोगों को कहता हूँ, हाँ इनके जरूर डीपी में एक पॉलिटिकल पार्टी का चिन्ह लगा हुआ है, पर ये उस चिन्ह को देखकर मैं बता रहा हूँ, ऐसा नहीं, मैंने कई बार कई वीडियो में कहा है कि इस तरह के पोर रहे उंगलियों के तो ऐसे लोगों को चाहे राजनीति में पार्ट ले ना ले, पर राजनीति इंटरेस्ट बातें करना बहुत अच्छा लगता है। उंगलियां छोटी है तो व्यक्ति बहुत स्पीड में निर्णय लेने वाला होता है और हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या ज़्यादा रहती है। सूर्य की उंगली बड़ी है तो व्यक्ति में हिम्मती स्वभाव होता है और ये उंगली अगर फर्स्ट फैलेंज तक पहुंचती होगी तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब ये उंगली का फैलेंज भी इनका मुड़ रहा है, फर्स्ट फैलेंज, तो ऐसे लोग पैसा कमाने में एक्सपर्ट होते हैं। अब इनका ये क्लोजअप है। बुध पर्वत को देखें तो एक सिंगल लाइन चल रही है और साथ में एक आध सपोर्ट लाइन भी है, पर मैंने जनरली देखा है अगर इस तरह की बड़ी लाइन हो किसी के पर्वत पर तो ये जब शाइन करती है उस समय व्यक्ति के जीवन में ज़्यादा पैसा आता है, ये भी देखा गया है। और बुध पर्वत जिस व्यक्ति का अच्छा होता है वो बिजनेस माइंडेड तो होता ही है, स्पष्ट वक्ता बहुत ज़्यादा होता है, यानी जैसा सामने व्यक्ति दिखा वैसी स्पष्टता से बात करेगा, कुछ भी मन में नहीं रखता। तो ये खासियत होती है। वाणी इनकी बहुत अच्छी होती है, ये भी एक एडवांटेज इनको मिलता है। और बहुत बार ये बुध पर्वत व्यक्ति को सुंदरता भी अच्छी देता है। अब इनके क्वेश्चन था, यहाँ पर इनको लगभग फिश साइन नज़र आ रही है, पर ये जिस तरह से इनके मैक्सिमम जो फोटोग्राफ्स आए, यहाँ पर इनकी स्किन दबी हुई है तो पता नहीं चलता कि ये साइन है कि नहीं है। पर मैं एक हिंट दे देता हूँ, अगर सूर्य पर्वत पर फिश साइन आती है इस क्षेत्र में तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा पैसे कमाता है। अगर इस तरह की चीज़ें हैं इनके जीवन में तो यहाँ पर हम दिमाग लगा सकते हैं, यहाँ पर इंक लगाकर। पर अगर इस तरह की चीज़ नहीं है तो ज़्यादा उसके बारे में सोचिए मत, एक केवल वहम है, इस तरह से सोचिए। पर इस फोटोग्राफ में मैं देख नहीं पाऊँगा क्योंकि यहाँ पर फोल्ड हो गया, स्किन फोल्ड हो गई। सेकेंड चीज़, एक स्क्वायर दिख रहा है, ये व्यक्ति को मल्टी सिटी का काम करवाता है। और बहुत बार ये थोड़ा सा ऊपर की तरफ स्क्वायर है, थोड़ा सा नीचे हो तो ये व्यक्ति का इंटरनेशनल लेवल तक का काम आता है। इन्होंने ट्राई भी किया था पर कुछ लॉस भी गया है इनको। तो ये जो स्थिति है, स्क्वायर का मतलब है मल्टी सिटी का काम, प्लस व्यक्ति अपनी आय से अधिक अच्छी तरह से रहता है, ये भी एक एडवांटेज मिलता है व्यक्ति को। बहुत बार पाम फोल्ड है, इसके लिए मैं कुछ नहीं कह पा रहा। अगर ये स्क्वायर बने तो तो हंड्रेड परसेंट व्यक्ति का बड़े लेवल का इंटरनेशनल काम होता है। एक और अच्छी साइन है इनके हाथ में, और यहाँ पर इंपोर्ट एक्सपोर्ट की लाइन भी है। इनको मेरे हिसाब से ट्राई करनी चाहिए। बाकी जगह पर बहुत सारे संकेत है, जैसे इनकी ये फेट लाइन भी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है, ये फेट लाइन भी सूर्य पर्वत की ओर जा रही है। यहाँ पर ट्रायंगल बना हुआ है और सूर्य पर्वत पर ट्रायंगल, और वो भी इतना बड़ा, ये बहुत बड़ा काम करता है पैसे के मामले में, बहुत बड़ा, चाहे स्टार हो ट्रायंगल हो, ये दोनों बहुत बेनिफिट देते हैं व्यक्ति को। और बड़ा स्क्वायर होगा तो वो भी बेनिफिट देता है, मन की लगभग सारी इच्छाएँ पूरी होती है, प्लस आम लोगों से ज़्यादा ये लोग धन कमाते हैं इस ट्रायंगल के बल बलबूते पे। एक मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन काफ़ी स्ट्रांग बनी हुई है, तो जीवन में मल्टीपल प्रॉपर्टियों का सुख ऐसे लोगों को काफ़ी मिलता है। अभी इनकी उम्र सिक्सटी है, तो अभी तक इन्होंने अच्छी खासी प्रॉपर्टियाँ जमा कर ली होगी, क्योंकि ये साइन उस तरह की प्रॉपर्टियाँ देता ही है। सेकेंड चीज़ देखें तो एक सनलाइन, सेकेंड, थर्ड, जब इस तरह की सनलाइनें होती है तो ये लोग मल्टी टैलेंटेड होते हैं और वक्त आने पर टैलेंट बाहर निकलता ही है। एक तो चीज़ ये, और छप्पन से सारी सूर्य रेखाएँ दोनों स्ट्रांग हो रही है, तो छप्पन के बाद व्यक्ति के जीवन में कंफर्टेबल इनकम भी आती है, यश भी प्राप्त होता है। एक अच्छी सी विद्या रेखा बनी हुई है। ये बचपन से ही लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं और जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे ज़्यादा लोग पूछ पूछ कर काम करते हैं, और ये रेखा भी व्यक्ति को सफलता दिलाती है, तो ये भी खासियत है इनमें।
शनि पर्वत यहाँ से थोड़ा सा उभार है, इस तरह का शनि पर्वत हो तो व्यक्ति सुबह उठने में थोड़ी सी तकलीफ उठाता है, पर उसके बाद व्यक्ति दिन एक्टिव रहता है। और अगर शनि पर्वत थोड़ा सा भी यहाँ से दबा होगा तो व्यक्ति के जीवन में ईएमआई का बोझ ज़्यादा रहता है। अगर दबा होगा तो, अगर फ्लैट होगा तो पता नहीं, तो ईएमआई का जोर नहीं रहता, ब्याज का जोर नहीं रहता। पर अगर दबा क्षेत्र हो तो ऑलवेज वो ब्याज भरता है, चाहे कितना भी अमीर हो जाए। और कंटिन्यू रेखाएं चल रही है और एक दो रेखाएं तो सूर्य पर्वत की ओर देख रही है, तो या तो वैसा कार्य मारुति का सर्विस स्टेशन, नाम मारुति का, कार मारुति की, और उस पर सर्विस देकर पैसा कमाना, यानी किसी और के प्रोडक्ट को बेचना, या विदेश से धन प्राप्ति का योग, दो में से कोई ना कोई एक चीज़ व्यक्ति के जीवन में होती है। और कंटिन्यू रेखाएं चल रही है तो बुढ़ापे तक अर्निंग के सोर्स ऑलवेज बने रहेंगे। दो लाइनें ऐसी है, एक लाइन गुरु पर्वत की ओर जा रही है और एक और लाइन गुरु पर्वत की ओर जा रही है। जब आपके हाथ में इस तरह की कंडीशन होती है तो व्यक्ति को चार तरह के लाभ प्राप्त होते हैं। एक तो पॉलिटिकल बेनिफिट, सेकंड सरकारी बेनिफिट, थर्ड ससुराल पैसे वाला मिलता है या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, और चौथी चीज़ व्यक्ति जो भी कार्य करता है उसमें अच्छे स्थान पर पहुंचता है। कई लोगों को चारों बेनिफिट मिलती है, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। गुरु पर्वत पर भी देखे तो एक बहुत बड़ा स्क्वायर मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है। इस तरह का स्क्वायर अगर ये शुरुआत से होगा तो व्यक्ति 32 साल के पहले कोई ना कोई प्रॉपर्टी खरीदता है और 36 साल में अथॉरिटी पोजीशन पर पहुंचता है। बड़े घर में रहने का सौभाग्य प्राप्त होता है जब इतना बड़ा स्क्वायर होता है, और बोलने के कार्य में व्यक्ति काफ़ी एक्सपर्ट होता है। सेकेंड चीज़ देखें तो एक लाइन, दो लाइन, तीन, चार, पाँच, ये जब इस तरह की कंडीशन होती है हाथ में तो व्यक्ति के जीवन में मल्टीपल इनकम के सोर्स होते हैं, कई जगह से पैसा आता है और ये भी पैसा दिलाती है, क्योंकि कई जगह से पैसा आने के कारण व्यक्ति ज़्यादा संपन्नता पाता है। पहली चीज़, धार्मिक भावना रहती है इनमें, सेवा भाव की भावना रहती है, यानी खाली पैसा कमाना नहीं जानते, साथ में सेवा भी जानते। थर्ड, ऐसे लोग palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के जो मिस्ट्री साइंस है उसमें भी इंटरेस्ट दिलाती है। तो इतने सारे बेनिफिट ये रेखाएं देती है। पर यहाँ पर मुझे कहीं पर भी ट्रायंगल शो नहीं हो रहा है। अंदरूनी मंगल अगर इसी तरह का होगा तो शरीर की एनर्जी व्यक्ति में अच्छी होती है। हाँ, अगर इसी तरह का अंदरूनी मंगल हो, उभार वाला और कठोर हो, तो व्यक्ति बचपन में और टीनेज में अपशब्दों का प्रयोग करता है और फिर बुढ़ापा आने पर भी अपशब्दों का ज़्यादा प्रयोग करता है। दो चीज़।
थर्ड, व्यक्ति कहीं ना कहीं शारीरिक रूप से सज्ज रहता है, यानी उसकी शरीर की एनर्जी अच्छी होती है। बारी मंगल काफ़ी अच्छा है। बारी मंगल जब किसी व्यक्ति का अच्छा होता है तो व्यक्ति हिम्मती होता है, जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। ये भी एक खासियत होती है। चंद्र पर्वत, मैं ये नहीं कहूँगा कि बहुत ज़्यादा अच्छा है और बहुत ख़राब भी नहीं है, एक मध्यम टाइप का चंद्र पर्वत है और उस पर चलने वाली ये रेखा है। ये जब रेखाएं रहती है तो व्यक्ति को या तो विदेश में आने जाने के मौके मिलते हैं और या उस पीरियड में बुढ़ापे में व्यक्ति की यात्राएं भरपूर होती है। तो दो में से कोई ना कोई एक कार्य व्यक्ति के जीवन में होता है जब इस तरह की कंडीशन होती है तो। और इनके हाथ में एक स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल नहीं है, बहुत हल्की रेखाओं से बन रहा है, पर जब स्ट्रॉन्ग मनी ट्रायंगल नहीं होता तो खर्च का पैमाना काफ़ी ज़्यादा रहता है। ये भी एक देखा गया है। अब शुक्र पर्वत पर चले तो शुक्र पर्वत पर ये एक लाइन व्यक्ति को लग्जरियस लाइफ देती है और बाकी की कोई कमी नहीं है। शुक्र पर्वत एक मध्यम टाइप का है तो मध्यम टाइप की वाइटैलिटी रहती है व्यक्ति में, बहुत ज़्यादा लग्जरी की तरफ भी नहीं भागता और बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं रहता, एक व्यवस्थित लाइफ जीता है। हृदय रेखा देखे तो यहाँ से शुरुआत हो रही है इस हृदय रेखा की और एक शाखा यहाँ चल रही है और ये सीधी चलकर आगे बढ़ रही है और यहाँ पर बहुत सारी फ्लड लाइन है। जब इतनी सारी फ्लड लाइनें होती है तो व्यक्ति खुश मिजाज होता है, दुखी भी हुआ तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है, पहली चीज़। और जब आपकी हृदय रेखा थोड़ी सी भी गुरु पर्वत को टच कर ले तो भरोसे लायक इंसान होता है, किसी का भरोसा तोड़ता नहीं, ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट होता है। और ये रेखा व्यक्ति को एक्सपेक्टेशन बढ़ा देती है, आदर्शवादी बनाती है जीवन में। और जिस तरह की हृदय रेखा है इनकी, झंझटों से हमेशा घिरे रहते होंगे, झंझटों से फ्री नहीं रह पाते होंगे इस तरह के लोग। और ये जो रेखा नीचे जाती है ये भी गुस्सा दिलाती है। अब माइंड लाइन को देखें तो माइंड लाइन सीधी चलकर आगे बढ़ रही है। एक तो जुपिटर से शुरुआत हुई तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी भरपूर होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है, और जब यहाँ तक पहुँचती है तो बुद्धि चातुर्य भरपूर रहता है, कोई ना कोई बुद्धि लेने की कोशिश करता है, एक खासियत ये। और जब भी इस माइंड लाइन पर कट आया होगा, जैसे ये उम्र, ये अंदाजित उम्र मैं बता रहा हूँ क्योंकि हाथ थोड़ा सा टेढ़ा है तो हो सकता है एग्जैक्ट उम्र ना निकले, लगभग अड़तीस के आसपास जीवन में कोई ना कोई कमर दर्द से रिलेटेड इशू आया होगा और उसी पीरियड में कोई ना कोई 38 39 में कोई ना कोई रुकावट भी आई होगी। सेम इसी तरह देखिए यहाँ पर अगर ये कट होगा और ये उम्र होगी लगभग बावन के आसपास, इस पीरियड में भी कोई ना कोई रुकावट आई होगी और कमर से रिलेटेड इशू आया होगा। आठ दस दिन के लिए जो कमर का दर्द आता है, रह जानी, कमर रह जाती है, उस तरह की स्थिति पैदा होती है व्यक्ति के जीवन में। और किसी भी तरह अगर ये ट्रायंगल कंप्लीट होते तो ऐसे लोग मित्रों को पैसा देते या अपने जान पहचान वालों को पैसा देते, वो पैसा मांग नहीं पाते और वो पैसा वापस आता नहीं। ये भी देखा गया है। अब एक ही माइंड लाइन पर कितनी सारी चीज़ें होती है और ये एक अकेली शाखा व्यक्ति को लेखन कार्य में मास्टर बनाती है। अब इनके जीवन रेखा को देखें तो जीवन रेखा पर एक लगभग 26 के आसपास एक राहु रेखा ने काटा है, एक 29 के आसपास राहु रेखा ने काटा है, एक 39 के आसपास राहु रेखा ने काटा है, एक 41 के आसपास राहु रेखा ने काटा है, एक 45 के आसपास बड़ी राहु रेखा ने काटा है, उसके बाद एक 52 के आसपास राहु रेखा ने काटा और उसके पहले भी 45, 47 के आसपास भी राहु रेखा ने काटा है। एक 54 के आसपास ऑफशूट गया और एक नीचे लाइन गई। यहाँ कोई ना कोई नियर एंड डियरर की डेथ भी हुई होगी इनके। और उसके बाद एक छोटी सी राहु रेखा यहाँ पर कट रही है, ये 57 के आसपास है। और उसके बाद कोई राहु रेखा होगी तो इस हाथ में दिख नहीं रही है। एक यहाँ पर जरूर दिख रही है, लगभग 61 के आसपास हम गिन सकते हैं। एक दूसरे फोटोग्राफ में मैंने देखी थी, 60 या 61 के आसपास दिख रही है। मैं दूसरे फोटोग्राफ में देखने की कोशिश करूंगा। ये 54 की उम्र है, तो ये कंडीशन है। अब इनकी फेट लाइन पर यहाँ पर चले तो ये फेट लाइन यहाँ पर चली, यहाँ पर धूमिल हो रही है। ये लगभग उम्र होगी ये पीरियड 26-27 के आसपास। फिर इनकी इनकम चालू हुई होगी और एक बड़ी रेखा ने काटा। ये 31 से लेके बत्तीस, साढ़े बत्तीस तक बहुत बड़ा संकट इनके जीवन में आया होगा। और उसके बाद वापस फेट लाइन हल्की सी है तो यहाँ पर भी कोई मज़ेदार समय रहा नहीं होगा। और 36 के बाद इनका समय वापस शुरू हुआ होगा और उस पर 39 को बड़ी रेखा ने काटा।
उसके बाद ये बहुत बार इन्वेस्टमेंट कराती है और बहुत बार लॉस देती है अगर हृदय रेखा से बाहर से निकले तो। तो ये 44, 45 के आसपास होगा और एक 45 के आसपास रेखा ने कट किया और ऐसे मल्टीपल इनकम की लाइनें भी चल रही है। और यहाँ पर भी देखें तो मल्टीपल इनकम है और ये जो लाइन काट रही है ये बहुत बार आर्थिक नुकसान देती है और बहुत बार इन्वेस्टमेंट कराती है। ये पीरियड होगा 50 के आसपास का। एक लाइन यहाँ से भी निकली है, ये भी इन्वेस्टमेंट कराती है या कोई ना कोई नुकसान कराती है। ये पीरियड होगा 53 के आसपास का। और एक लाइन अगर यहाँ पर निकली होगी और इसने काटा होगा तो लगभग 55 में भारी आर्थिक नुकसान का सामना किया होगा। और इसी पीरियड में 55 या 54 के आसपास भारी नुकसान का सामना किया होगा इन्होंने, या इन्वेस्टमेंट भी किया हो सकता है। दोनों चीज़ें साथ में चल सकती है क्योंकि एक रेखा यहाँ से भी आके निकल रही है और ये हृदय रेखा से भी रेखा निकल रही है, तो दोनों फल मिलने के चांसेस है। तो उसके रूप यहाँ पर भी दिख रहा है, ये रुकावट भी है और ऑफशूट भी है। सेकंड चीज़ देखें तो यहाँ से ये फेट लाइन सीधी चली, दूसरी फेट लाइन सत्तावन के आसपास से निकल रही है और एक लाइन छप्पन से और अलग। तो यहाँ पर इनके मल्टीपल इनकम के सोर्स इनके जीवन में क्रिएट ही है। और 61 के आसपास कोई ना कोई बाहरी ताकत से इनको सपोर्ट मिलेगा 60 या 61 के आसपास इनके जीवन में इस फेट लाइन पर, और इनका जीवन आगे बढ़ते रहेगा। अब इनकी जो राहु रेखा है उनको देखने के लिए हम इनका और एक क्लोजअप है उस पर हम नज़र घुमाते। ये देखिए, ये 54 का नियर एंड डियर। उसके बाद ये एक राहु रेखा यहाँ पर दिख रही है 57 के आसपास, और एक राहु रेखा यहाँ पर दिख रही है इस फोटोग्राफ के हिसाब। तो 57 और 6 63 के आसपास ये शो हो रही है और बाकी के ऑफशूट भी है, तो कोई ना कोई छोटी मोटी सफलता मिलेगी। पर इनका मनी ट्रायंगल देखिए कुछ भी नहीं है और इस फोटोग्राफ में धन रेखा एकदम ही दूषित है और उस पाम में, उस फोटोग्राफ में दूषित नहीं थी। अगर ये इस तरह की तो कंडीशन हो तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा हार्डवर्क किया रहता है और सफलता नहीं पाई रहती है। और यहाँ से ये रेखा निकल रही है, एक और निकल रही है, एक और निकल रही है, और ये सन लाइन अभी कंफर्टेबल इनकम इनको जीवन में देगी। तो इस तरह का पाम है इनके हाथ में। अब कोई ऐसी स्ट्रॉन्ग राहु रेखा नहीं है कि जिसके कारण इनके बहुत सारा 19-20 हो, पर जब मनी ट्रायंगल पूरा नहीं होता तो इनकम तो व्यक्ति के जीवन में रह सकती है, क्योंकि हाथ अच्छा है, कलर अच्छा है, रेखाएं अच्छी है, पर जो पैमाने में बचत होनी चाहिए वो नहीं होती, संघर्ष करते ही पाया जाता है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।